कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC pathshala क्लासेस को और करें अपने CGPSC एंड व्यापम का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC pathshala में। CGPSC pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर्स, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अगस्त महीने करंट अफेयर्स पर। देखिए, अगस्त महीने में उतने कोई ज्यादा महत्वपूर्ण घटनाक्रम नहीं हुए, कुछ एक आधी योजनाएं हैं जो पहले ही घोषित कर दी गई थी और कुछ single one liner two liner fact है जिसे हम अगस्त महीने करंट अफेयर में डिस्कस करेंगे। अगर हम पिछले एक दो दिन जो आपके बीते उसके अगर हम घटनाक्रम पर चर्चा करें तो ये जो सितंबर का महीना शुरू हुआ जिसमें नए जिलों के सृजन से संबंधित एक नई अधिसूचना जारी की गई है और आपके उनतीसवां जिला मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी और दो नए जिले और आपके अस्तित्व में आने वाले खैरागढ़ छुईखदान गंडई और आपका सारंगढ़ बिलाईगढ़। ठीक है, इसका भी घोषणा काफी पहले कर दिया गया था। अभी ये जो है आपके सितंबर महीने में ये जिले आपके अस्तित्व में आ रहे हैं। तो जो नए जिले आपके अस्तित्व में आए आ रहे हैं उसे हम इस अगस्त महीने करंट अफेयर के वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे। नए जिलों का एक सेपरेट वीडियो, एक डिटेल वीडियो बना करके यूट्यूब पर अपलोड किया जाएगा, जो कि आने वाले एक दो दिन में यूट्यूब पर उसे भी हम अपलोड कर देंगे, लेकिन उसे हम इस अगस्त महीने करंट अफेयर में डिस्कस नहीं करेंगे। ठीक है, दूसरा इंपॉर्टेंट चीज, CGPSC e-pathshala के Mobile_App में एसआई भर्ती परीक्षा का टेस्ट सीरीज शुरू होने वाला है, जो कि इसी वीक से उसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा और उसका टाइम शेड्यूल भी टेलीग्राम चैनल और फेसबुक में आप लोगों के साथ शेयर कर दिया जाएगा। तो जो भी इच्छुक अभ्यर्थी जो एसआई भर्ती परीक्षा के टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं वो इस वीक जो शुरू होने वाला आपका जो रजिस्ट्रेशन शुरू होने वाला है उस टाइम पर जाकर के आप हमारे Mobile_App में जाकर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। टाइम शेड्यूल आपको वहीं पर बता दिया जाएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं अगस्त 2022 छत्तीसगढ़ करंट अफेयर। सबसे पहला फैक्ट है आपके बहुकोशीय समुद्री शैवाल। हाल ही में हमारे प्रदेश के महासमुंद जिले में बहुकोशीय समुद्री शैवाल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा क्या लिखा हुआ है, बहुकोशीय समुद्री शैवाल। जहां कहीं पर भी ना अगर ये आता है कि समुद्री आपके कुछ साक्ष्य से रिलेटेड अगर कोई भी फैक्ट आता है ना, तो हमारा सबसे पहला माइंड कहां पे जाता है, मनेन्द्रगढ़ के मैरीन फॉसिल पार्क में। याद है आपके मनेन्द्रगढ़ में मौजूद है marine fossil park, marine fossil park. ठीक है, ये अलग है, ये जो मैरीन फॉसिल्स पार्क है ये अलग है। ठीक, ये कहां पर मौजूद है, जो आपका नया जिला बनने वाला है मनेन्द्रगढ़, उस मनेन्द्रगढ़ में आपके हसदेव नदी के तट पर, हसदेव नदी के तट पर आपके समुद्री जीवों के जीवाश्म के साक्ष्य मिले हैं। समुद्री जीव जो कि करोड़ों वर्षों से आपके दबे हुए हैं, उनके जीवाश्म के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं आपके मैरीन फॉसिल पार्क मनेन्द्रगढ़ में। लेकिन यहां पर क्या बात किया जा रहा है, आपके समुद्री शैवालों की। सबसे पहली चीज तो यही ध्यान देना कि शैवाल क्या होते हैं, ऐसे छोटे छोटे पौधे जो कि पानी में पनपते हैं, पानी में जो है आपके बढ़ते हैं, ठीक है, समुद्र में बढ़ते हैं, उसे कहा जाता है आपका शैवाल। तो हमारे प्रदेश में बहुकोशीय समुद्री शैवाल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं आपके महासमुंद जिले में। महासमुंद जिले के आपके सुरंगी नदी खंड और बेंदला डोंगर की पहाड़ी में यह बहुकोशीय समुद्री शैवाल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। अनुमान लगाया जा रहा है कि जो आपके बहुकोशीय समुद्री शैवाल है ये डेढ़ अरब वर्ष पुराना है, डेढ़ अरब वर्ष पुराना, जिसे बोरिंग बिलियन काल का समुद्री शैवाल बताया जा रहा है। ठीक है, देखिए जो आपके नदी में, जो तालाबों में भी आपके ऐसे छोटे छोटे पौधे पाए जाते हैं जिन्हें शैवाल कहा जाता है, लेकिन यहां बात हो रही है आपके समुद्री शैवाल की। देखिए समुद्री शैवाल जो आप नदी में और तालाबों में जिसका आपका बहता हुआ जो पानी है वहां पे अगर आप ऐसे छोटे छोटे आपके शैवालों को देखेंगे या छोटे छोटे पौधों को देखेंगे तो वो हरे रंग के होते हैं, लेकिन समुद्री शैवाल जो है ये जनरली आपके भूरे रंग के होते हैं। कारण क्या होता है कि समुद्र का पानी होता है खारा। तो हमारे प्रदेश के महासमुंद जिले के सुरंगी नदी खंड और बेदला डोंगर की पहाड़ी में डेढ़ अरब वर्ष पुराना, जिसे बोरिंग बिलियन काल का आपका समुद्री शैवाल होने का अनुमान लगाया गया है। यह शोध किया गया है आपके बीरबल साहनी पूरा विज्ञान संस्था लखनऊ के द्वारा, तथा शोध करता है डॉक्टर वीरुकांत सिंह और डॉक्टर मुकुंद शर्मा, ये जो है आपके शोधकर्ता है। यहां पर जो है आपके महासमुंद जिले में सुरंगी नदी खंड और बेंदला डोंगर की पहाड़ी में भूरे शैवालों के जीवाश्म मिले हैं। ठीक है, कैसे जब कैसे आपके शैवाल मिले हैं, भूरे शैवालों के जीवाश्म प्राप्त हुए हैं, जो कि आपके डेढ़ अरब वर्ष पुराना है। ठीक है, देखिए विशेष बात क्या है कि इससे पहले तक मात्र तिरसठ करोड़ वर्ष पुराने शैवाल चीन, मंगोलिया, साइबेरिया, अमेरिका, मध्य यूराल में खोजे गए। इस शोध में भारत में डेढ़ से एक अरब वर्ष पुराने बहुकोशीय शैवाल होने की दिशा में एक नया शोध सामने आया है। देखिए इससे पहले भी जो है आपके पुराने शैवाल के जीवाश्म या पुराने शैवाल के साक्ष्य मिले हैं, लेकिन ये कितने पुराने थे? मात्र तिरसठ करोड़ वर्ष पुराने थे। लेकिन देखिए करोड़, करोड़ से ऊपर क्या आता है? अरब आता है। यहां है डेढ़ अरब वर्ष पुराना, यानी कि इनसे भी पुराना साक्ष्य होने का दावा किया गया है आपके बीरबल साहनी पूरा विज्ञान संस्था के द्वारा। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। ठीक है, गलती कहां नहीं करना है। देखिए जहां कहीं पे भी आपका समुद्री समुद्री जीवाश्म करके आता है ना, तो हमारा माइंडसेट पहले कहां जाता है? आपके मैरीन फॉसिल पार्क, क्योंकि सबसे ज्यादा हाईलाइट है ये करंट अफेयर में, तो ये गलती नहीं करना है। मैरीन फॉसिल पार्क अलग है, समुद्री जीवों के जीवाश्म के साक्ष्य अलग है और समुद्री शैवाल के जीवाश्म अलग है। अगर समुद्री जीवों के जीवाश्म के साक्ष्य कहां मिले तो मनेन्द्रगढ़ हसदेव नदी के तट पर। ठीक है, अगर प्रश्न पूछा जाएगा कि समुद्री शैवाल के जीवाश्म के साक्ष्य कहां मिले हैं, तो आपकी सुरंगी नदी खंड, बेदला डोंगर की पहाड़ी, महासमुंद। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज ये याद रखना है कि सुरंगी नदी कहां पे प्रवाहित होती है? सुरंगी नदी प्रवाहित होती है आपके महासमुंद में। ठीक है, ये भी याद रखना, ये भी प्रश्न जो है आपके जीएस का बन सकता है कि सुरंगी नदी कहां प्रवाहित होती है, ये प्रवाहित होती है आपके महासमुंद जिले में।
शैवाल क्या होते हैं? शैवाल छोटे छोटे पौधे होते हैं जो कि आपके पानी में पनपते हैं, पानी में पनपते हैं। अगर आप जनरली देखेंगे आपके ये जो शैवाल है आपको आपके समीप के नदी में, तालाबों में देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन ये शैवाल हरे रंग के होते हैं। समुद्री शैवाल जनरली आपके भूरे रंग के होते हैं। उसका कारण क्या होता है? क्योंकि समुद्र का पानी होता है खारा। कुछ ये देखिए, ये है आपके समुद्री शैवाल, ये है आपके समुद्री शैवाल। तो हमारे प्रदेश के जो आपके इस सुरंगी नदी खंड और बेंदला डोंगर की पहाड़ी है, यहाँ पे डेढ़ अरब वर्ष पुराने समुद्री शैवाल, और कैसे बहुकोशीय, एक होता है एक कोशीय और एक होता है बहुकोशीय। ये आपका साइंस का पोर्शन है, उसे मैं इतना यहाँ पे डिस्कस नहीं करूंगा। बहुकोशीय समुद्री शैवाल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं आपके महासमुंद जिले से। ठीक, नेक्स्ट देखिए कॉमनवेल्थ गेम। हाल ही में जो है आपके ब्रिटेन के बर्मी, बर्मिंघम में आपकी कॉमनवेल्थ गेम 2022 आयोजित हुआ। इसमें छत्तीसगढ़ की एक खिलाड़ी काफी हाईलाइट रही जिनका नाम था आपका आकर्षी कश्यप, जो कि किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन संबंधित है, जिन्होंने पदक जीता आपका सिल्वर मेडल यानी कि रजत पदक जीता मिक्स्ड टीम मैच में या मिक्स्ड टीम इवेंट में। ठीक है, आकर्षी कश्यप हमारे प्रदेश की स्टार प्लेयर है, बैडमिंटन प्लेयर है, जो कि हमेशा चर्चा में रहती है। यह है आपकी आकर्षी कश्यप। आकर्षी कश्यप ये जो है आपके बैडमिंटन प्लेयर है। देखिए अगर आप ध्यान देंगे तो जो कॉमनवेल्थ गेम, कॉमनवेल्थ गेम क्या होता है? कॉमनवेल्थ जो कि आपके अंग्रेजों के ऐसे देश जो कि कभी ना कभी अंग्रेजों के उपनिवेश या कि यानी आपके गुलाम रहे थे। ठीक है, कॉमनवेल्थ जो है वो ऐसे देशों का समूह है जो कि पहले के समय में कभी ना कभी अंग्रेजों के एक औपनिवेश थे या फिर अंग्रेजों के गुलाम थे। जैसे कि हमारा भारत जो है आपके अंग्रेजों का गुलाम था। ठीक, तो वो उन देशों के समूह के मध्य आपके जो गेम्स होते हैं उन्हें कहा जाता है आपका कॉमनवेल्थ गेम। तो जो कॉमनवेल्थ गेम जो कि ब्रिटेन के बर्मिंघम में आयोजित हुआ, जहां पे छत्तीसगढ़ की खिलाड़ी आकर्षी कश्यप भी शामिल हुई, शामिल हुई किस खेल संबंधित है? बैडमिंटन संबंधित है, और इन्होंने जो है आपके सिल्वर मेडल भी जीता है। यहां पर जो है कॉमनवेल्थ गेम 2022 की पद तालिका है, जिसमें आपके टॉप फाइव यहां पे जो है आपके देशों के नाम है। जैसे कि पहले नंबर पर ऑस्ट्रेलिया सर्वाधिक मेडल जीत करके, दूसरे में इंग्लैंड, तीसरे में है आपका आ, कनाडा और चौथे में है आपका भारत। ठीक है, भारत जो है इस कॉमनवेल्थ गेम में फोर्थ पोजीशन पर रहा, यह भी आपको याद रखना है। ठीक है, इस कॉमनवेल्थ गेम की पद तालिका में कौन से पोजीशन में रहा? आपके फोर्थ पोजीशन में। साथ ही साथ जो है भारत ने अब तक कॉमनवेल्थ गेम में टोटल आपके 203 पदक जीत लिए हैं। ये कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट है जिसे आपको याद करना है। दो टोटल जो है जब से आपके कॉमनवेल्थ गेम आयोजित हो रहा है तब से लेकर अब तक भारत ने लगभग 203 पदक के आसपास जीते हैं और 200 से अधिक पदक जीतने वाला हमारा जो भारत देश है ये दुनिया का चौथा देश बन गया है इन कॉमनवेल्थ इन कॉमनवेल्थ गेम में। ठीक है, देखिए कॉमनवेल्थ गेम में जो है अलग अलग राज्यों से खिलाड़ी शामिल हुए। यहाँ पे पूरे के पूरे खिलाड़ियों के नाम दिया गया है, सॉरी आपके राज्य के नाम और खिलाड़ियों की संख्या यहाँ पे बताई गई है। यहां पर है देखिए हमारा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ से एकमात्र खिलाड़ी शामिल हुई थी और वो कौन थी? आपकी आकर्षी कश्यप। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा याद रखना है। आकर्षी कश्यप बैडमिंटन प्लेयर जिसने रजत पदक जीता, ठीक है, एकमात्र खिलाड़ी जो कि छत्तीसगढ़ से शामिल हुई थी वो थी आपकी आकर्षी कश्यप, शामिल भी हुई और इसने सिल्वर मेडल भी जीता। तो इनका नाम थोड़ा सा याद रखना है। देखिए यहां पे गलती क्या नहीं करना है, क्योंकि इस आपके साल में हमारी एक हाईलाइट प्लेयर है जिसका नाम क्या है, ज्ञानेश्वरी, ठीक है, ज्ञानेश्वरी यादव, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना, ये काफी हाईलाइट में थी, पिछले दो तीन महीने से करंट अफेयर बनी हुई थी। ये ये कौन है, ये है आपकी वेट लिफ्टर, ठीक है, वेट लिफ्टर है ये। तो ये जो है ये कॉमनवेल्थ गेम में ये ये जो है आपके इन्होंने कोई पदक नहीं जीता, ठीक। एकमात्र जो आपके प्लेयर जो शामिल हुई थी वो केवल आकर्षी कश्यप है। तो गलती नहीं करना है। क्या है कि हम पिछले दो तीन महीने करंट अफेयर में ज्ञानेश्वरी यादव को काफी ज्यादा पढ़ रहे हैं, तो ये क्या होता है कि काफी आपकी ये भी चर्चा में रही। तो कॉमनवेल्थ गेम में शामिल होने वाली प्रदेश की एकमात्र खिलाड़ी कौन है करके आया, आ गया, तो उसमें ज्ञानेश्वरी यादव मत मार देना, आकर्षी कश्यप थी जो कि बैडमिंटन प्लेयर थी। और ये जो निवासी है ये है आपकी दुर्ग जिले की, ठीक है, ये जो आपकी आकर्षी कश्यप है ये दुर्ग जिले की निवासी है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके प्रदेश के विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष, ठीक है। विधानसभा में एक अध्यक्ष होते हैं, एक उपाध्यक्ष होते हैं, ठीक है, इसके साथ साथ होते हैं आपके नेता प्रतिपक्ष। नेता प्रतिपक्ष जो कि जिन्हें विपक्ष का नेता भी कहा जाता है, ठीक है, नेता प्रतिपक्ष को जो है आपके विपक्ष का नेता भी कहा जाता है। हाल ही में आपके प्रदेश में नेता प्रतिपक्ष जो है ये आपके चेंज हुए हैं। देखिए विपक्ष का नेता, जैसे कि अगर हम बा, बात करें तो पक्ष में अभी कौन सी आपकी पार्टी है, यानी कि किनकी सरकार है, वो है कांग्रेस की। तो विपक्ष का नेता जो है ये बीजेपी का बना, बनेगा। तो ध्यान दीजिएगा यहां पर जो है आपके हमारे प्रदेश में अभी कौन सी विधानसभा चल रही है, अभी चल रही है आपकी पांचवी विधानसभा, और इस पांचवी विधानसभा में आपके दो नेता प्रतिपक्ष आपके हो चुके हैं अभी तक, ठीक। देखिए ये जो है ये है आपके धर्मलाल कौशिक, ठीक है, धर्मलाल कौशिक, धर्मलाल कौशिक, जो कि इस पांचवी विधानसभा में, इस पांचवी विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष थे, लेकिन हाल ही में नेता प्रतिपक्ष बन गए हैं आपके नारायण चंदेल। ये कौन है? नारायण चंदेल, नारायण चंदेल ये अब आपके नेता प्रतिपक्ष बन गए हैं, जो कि आपके जांजगीर चांपा के विधायक हैं, ठीक है, जांजगीर चांपा के ये विधायक हैं, इन्हें जो है आपका नेता प्रतिपक्ष बनाया गया है। तो ये सूची को थोड़ा सा याद कर लेना, ठीक है, करंट अफेयर में मैंने इसे इंक्लूड किया हुआ था, तो ये सूची को थोड़ा सा याद कर लेना। जैसे कि पहली विधानसभा के आपके नेता प्रतिपक्ष थे नंद कुमार साय, जो कि 2000 से लेकर 2003 तक इनका कार्यकाल रहा। दूसरे आपके विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष थे महेंद्र कर्मा, जो कि 2003 से लेकर के 2008 तक इनका कार्यकाल रहा। तीसरे विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष थे रविंद्र चौबे, जिनका आपका कार्यकाल रहा 2009 से लेकर के 2013।
चौथे विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष थे आपके टी एस सिंहदेव, जिनका टाइम पीरियड था आपका 2014 से लेकर के 2018। पांचवी विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष सबसे पहले थे आपके धर्मलाल कौशिक, ये ठीक है, जिनका टाइम पीरियड था 2019 से लेकर के 2022। और अभी 2022 में जो है आपके नारायण चंदेल, ठीक है, इस अगस्त महीने में ही आपके नारायण चंदेल जो है नेता प्रतिपक्ष बने हैं। अगस्त 2022 से लेकर के अभी निरंतर ये आपके नेता प्रतिपक्ष है। तो ये थोड़ा टेबल को याद कर लेना, कई बार क्या होता है ये पूछ देगा आपका रैंडमली कि छत्तीसगढ़ के तीसरी विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष कौन थे, ठीक है, या क्या करेगा आपकी इधर विधानसभा दे देगा, पहली विधानसभा, दूसरी विधानसभा, तीसरी विधानसभा, चौथी विधानसभा, यहां पे नेता प्रतिपक्ष का सूची दे देगा और बोलेगा इन्हें सुमेलित कीजिए। तो इस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, तो इसे थोड़ा सा ध्यान से कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपकी अंकिता गुप्ता। अब ये अंकिता गुप्ता कौन है? अंकिता गुप्ता है आपकी पर्वतारोही, जो कि निवासी है आपके कवर्धा की, और साथ ही साथ ये वर्तमान में कार्यरत है या पदस्थ है पुलिस विभाग के अंतर्गत आरक्षक के पद पर। ये चर्चा में क्यों रही? इन्होंने जो है आपके स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर, यानी कि 15 अगस्त 2022 को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर यूरोप महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रूस, जिसकी ऊंचाई अगर मीटर में हम बात करें पांच हजार छह सौ बयालीस मीटर इसकी ऊंचाई है, अगर हम फीट में बात करें तो 18,510 फीट ऊंचे माउंट एल्ब्रूस पे जो है इन्होंने पर्वतारोहण किया। यहां पर इस, इस पर्वत पर चढ़कर, माउंट एल्ब्रूस के ऊपर चढ़ करके उन्होंने न्याय और सशक्तिकरण के छत्तीसगढ़ मॉडल का चोटी में प्रदर्शन किया। देखिए पहली बात चीज तो ये, ये पुलिस विभाग में आरक्षक के पद पर कार्यरत है, तो इन्होंने छत्तीसगढ़ पुलिस का एक आपका बैनर वहां पर जाकर के प्रदर्शित किया। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ मॉडल का न्याय और सशक्तिकरण वाला, ठीक है, न्याय और सशक्तिकरण वाला छत्तीसगढ़ मॉडल का भी जो है यहां पर उन्होंने प्रदर्शन किया है, ठीक है। ये है, यहां पे तो आपको उनको चेहरा स्पष्ट नहीं हो रहा होगा, ये है आपकी अंकिता गुप्ता। अंकिता गुप्ता जो कि कवर्धा में छत्तीसगढ़ पुलिस विभाग के अंतर्गत आपके आरक्षक है। देखिए इससे जो है ना पर्वतारोहियों से थोड़ा सा प्रश्न बन रहे हैं, जैसे कि लास्ट ईयर पीएससी में आपके चित्रसेन, चित्रसेन जो आपके ब्लेड रनर है उनसे क्वेश्चन आया था, जो पर्वतारोही है, ठीक है। तो इस प्रकार से थोड़ा सा ना प्रश्न आ रहे हैं। और ये जो आपके जो चोटी है ये किस आपके देश में है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। जैसे कि माउंट एल्ब्रूस जो है इसकी ऊंचाई याद रखना है 5642। ये यूरोप महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है, लेकिन ये जो है आपके रशिया में मौजूद है। अगर देश पूछा जाए तो रशिया और महाद्वीप पूछा जाए तो यूरोप महाद्वीप। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चन पर्वतारोहियों से बन रहा है, लास्ट ईयर पीएससी में भी क्वेश्चन बना था, तो थोड़ा सा याद रखना। अंकिता गुप्ता जो कि पर्वतारोही है, छत्तीसगढ़ पुलिस विभाग में जो है आरक्षक के पद पर यह कार्यरत है, कवर्धा की निवासी है। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर इन्होंने माउंट एल्ब्रूस जिसकी ऊंचाई 5642 मीटर यानी कि अठारह 510 फीट इसकी ऊंचाई है, जिसके ऊपर चढ़ करके उन्होंने न्याय एवं सशक्तिकरण के छत्तीसगढ़ मॉडल का चोटी में इन्होंने प्रदर्शन किया। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके कृष्ण कुंज। कृष्ण कुंज योजना, इसकी घोषणा काफी पहले ही मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा कर दिया गया था। देखिए ये जो कृष्ण कुंज योजना है इसकी शुरुआत की गई श्री कृष्ण जन्माष्टमी, जो कि आपके 19 अगस्त 2022 को इस साल जो आपका जन्माष्टमी था उस दिन इसकी शुरुआत की गई। ये डेट थोड़ा सा याद रखना, ठीक है। एक प्रश्न पूछा जाएगा कि जो आपके कृष्ण कुंज योजना किस पावन पर्व में आपका शुरुआत किया गया इस योजना का, तो पहला चीज तो यही कि कृष्ण जन्माष्टमी के दिन। साथ ही साथ तिथि पूछेगा तो ये तिथि कौन सा है, 19 अगस्त 2022, ये डेट को याद रखना है। 19 अगस्त 2022 को इस साल जो है आपका कृष्ण जन्माष्टमी था। देखिए इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा रायपुर के तेलीबांधा में एक कृष्ण कुंज को का उद्घाटन करके इसकी शुरुआत की गई। इस योजना के अंतर्गत धार्मिक व सांस्कृतिक महत्व के जीवन उपयोगी पौधों का रोपण किया जाएगा। इसका जो विस्तार है ये प्रदेश के सभी नगरीय निकाय क्षेत्र में होगा, जैसे कि 14 नगर निगम, 43 नगर पालिका और 112 नगर पंचायतों में जो है आपके कृष्ण कुंज बनाए जाएंगे। देखिए कृष्ण कुंज जो है ये केवल शहरी क्षेत्रों के लिए है, ग्रामीण क्षेत्रों के लिए नहीं है, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। यहां पर क्या बोला गया है, यहां पर बोला गया है आपके नगरीय निकाय के लिए, ठीक है, नगरीय निकाय के लिए। कारण क्या था कि जो भी आपके नगर है, जो भी आपके जो डेवलप्ड शहर है, वो क्या हो रहे हैं, वहां पर उनका जो विकास है वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, उन बड़े-बड़े उद्योगों की स्थापना हो रही है, आपके वहां पे मल्टी कॉम्प्लेक्स बन रहे हैं, वहां पे जो है आपके पक्के मकान बन रहे हैं, ठीक है। जब इस योजना की घोषणा की गई थी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा, तब उनके द्वारा एक स्टेटमेंट दिया गया था कि हम कंक्रीट के जंगल से घिरते जा रहे हैं। कंक्रीट का जंगल मतलब जो बड़े-बड़े जो उद्योग बनाए जा रहे हैं, जो बड़े-बड़े आपके मल्टीप्लेक्स बनाए जा रहे हैं, उसमें आपके सीमेंट कंक्रीट का यूज होता है। तो हम जो है धीरे-धीरे कंक्रीट के जंगल से घिरते जा रहे हैं, हमें पेड़ पौधे वाले जंगलों की आवश्यकता है। तो जो आपके जो ग्रामीण क्षेत्र है वो तो वैसे ही कृषि प्रधान है, ठीक है, पेड़ पौधे से भरपूर है। तो ये जो आपका जो योजना आपका शुरू किया गया है कृष्ण कुंज योजना, ये केवल नगरीय निकायों के लिए है, ये चीज आपको याद रखना है, केवल नगरीय क्षेत्र या नगरीय निकायों के लिए है, ग्रामीण क्षेत्र में इसका विस्तार नहीं है, ठीक। इसमें जो रोपण है, इसमें जैसे कि कहा गया है धार्मिक एवं सांस्कृतिक महत्व के पेड़ पौधों को रोपण किया जाएगा, जैसे कि बरगद, इसका इसमें जो है लोगों की धार्मिक आस्था है, बरगद हो गया, पीपल हो गया, नीम हो गया, कदम हो गया, ये आपके धार्मिक एवं सांस्कृतिक महत्व के जीवन जीवन उपयोगी पौधे हैं, ठीक है। इसके साथ साथ जो है आपके आम, इमली, बेर, गंगा इमली, जामुन, सहतूत, तेंदु, चिरौंजी के पौधे भी आपके लगाए जाएंगे। देखिए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने इस कृष्ण कुंज योजना के तहत जो है आपके नगरीय क्षेत्रों में नगरीय क्षेत्रों में न्यूनतम कम से कम एक एकड़ शासकीय भूमि आवंटन का तत्काल वन विभाग को निर्देश दिया था। यानी कि कम से कम एक एकड़ शहरी क्षेत्रों के सभी नगरीय निकायों में कम से कम एक एकड़ के क्षेत्र में आपके कृष्ण कुंज स्थापित किए जाएंगे।
नंदनवन रायपुर में अनुमानतः ढाई एकड़ का सबसे बड़ा कृष्ण कुंज स्थापित किया जाएगा। अभी बना नहीं है, वहां पे भी अभी विकसित किया जा रहा है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा शुरुआत किया गया था रायपुर के तेलीबांधा से इस आपके कृष्ण कुंज को, और जो बनाया जा रहा है इसे भगवान श्री कृष्ण का उद्यान कहा गया है। ठीक है, उद्यान की संज्ञा दी गई है इस कृष्ण कुंज को, भगवान श्री कृष्ण का उद्यान। और इसका एक लोगो भी लॉन्च किया गया है जिसमें आपको एक वृक्ष दिख रहा है, छत्तीसगढ़ कृष्ण कुंज। यहाँ पे छत्तीसगढ़ का मैप बना हुआ है, यहाँ पे भगवान श्री कृष्ण का मोर का पंखुड़ी है और यहाँ पे श्री कृष्ण का अंकन भी उतारा गया है। तो ये है आपके कृष्ण कुंज योजना का लोगो। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है विश्व प्रसिद्ध ऐतिहासिक मालवी ऐतिहासिक मावली मेला। इस पे हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं और छत्तीसगढ़ के करंट अफेयर का जो हमारा मैगजीन है उसमें भी उसी से ये सारी चीजें उतारी गई है। देखिए ये अभी हाल ही में पूरा चर्चा में क्यों रहा इसे समझिएगा। ये जो आपका विश्व प्रसिद्ध ऐतिहासिक मावली मेला है ये लगभग 800 वर्ष पुराना है, यानी कि 1400 ईस्वी के आसपास से मेला की शुरुआत हुई थी। इसका जो प्रारंभ है ये काकतीय राजाओं के शासनकाल से इस मेले का प्रारंभ हुआ था। इस मेले में मुख्यतः आपके अबूझमाड़ीय जनजातियों के द्वारा यह मेला आयोजित किया जाता है। पहले तो शुरुआती तौर पे जो आपका मेला है ये केवल, इसमें केवल अबूझमाड़ीय जनजाति शामिल होती थी, लेकिन बदलते समय के साथ साथ अब इसमें हर कोई जनजाति, हर कोई वर्ग के लोग इस मेले में शामिल हो जाते हैं। ये जो आपका जो माता मावली है ये इष्ट देवी है अबूझमाड़िया, मुरिया और हलबा जनजाति की। विशेष क्या है, बस्तर के आदिवासियों का यह सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण मेला है। मावली देवी, मावली देवी जो है ये माता दंतेश्वरी का ही प्रतिरूप है। माता मावली प्राचीन चक्रकोट आराध्य देवी तथा इनका उपनाम था मणिकेश्वरी देवी। अगर आप छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन पढ़े होंगे तो जो आपकी माता दंतेश्वरी है, माता दंतेश्वरी का पहले जो नाम था वो था मणिकेश्वरी देवी। बाद में जो आपके काकतीय शासक अन्नमदेव मणिकेश्वरी देवी को ला करके आपके डंकनी संखनी नदी के तट पर बसाते हैं और ये नाम देते हैं दंतेश्वरी माता। और आसपास जो शहर बसता है वो है आपका दंतेवाड़ा शहर। ठीक है, इस मेले में लगभग आपके चौरासी परगना के देवी देवता शामिल होते हैं और क्षेत्र के लोग पूरी आस्था के साथ अपनी और अंगा देव के साथ जो है सहभागिता निभाते हैं इस मेले में। देखिए अब थोड़ा सा एक बैकग्राउंड स्टोरी आप लोगों को फटाफट बता देता हूं कि जो आपके काकतीय शासक थे, काकतीय शासक थे आपके अन्नम देव। जब वारंगल वाले क्षेत्र में अलाउद्दीन खिलजी का आक्रमण हुआ था तब रुद्र प्रताप देव ने तो आत्मसमर्पण कर दिया था, लेकिन उनके भाई जो थे आपके अन्नम देव, वो छुपते छुपाते भगते हुए आपके बस्तर वाले क्षेत्र में वो प्रवेश किए। इस समय बारसूर वाले क्षेत्र में शासन था आपके हरिश्चंद्र देव का, जिनके साथ वो युद्ध करते हैं और उन्हें हरा करके एक नए वंश की नींव रखते हैं जिनका नाम रहता है आपका काकतीय वंश। ठीक है, बारसूर वाले क्षेत्र से फिर वो आपके कुछ समय पश्चात अपनी राजधानी स्थानांतरित करते हैं दंतेवाड़ा क्षेत्र में, और जो आपके बारसूर वाले क्षेत्र की जो आराध्य देवी रहती है जिनका नाम रहता है मणिकेश्वरी देवी, उनकी प्रतिमा को ला करके एक तारलापाल नामक गांव में डंकनी शंखनी नदी के तट पर ला करके उसे बसाते हैं और वहां पर मंदिर बनवाते हैं और नाम दिया जाता है इन्हें दंतेश्वरी देवी का।
दंतेश्वरी देवी के प्रति आपके अन्नम देव की काफी आस्था रहती है। इस कारण से इस देवी का प्रतिरूप जो आपके दंतेश्वरी देवी है उन्हीं का ही प्रतिरूप कहा जाता है इन माल, इन, इन मावली देवी को, ठीक है। मावली देवी को जो है माता दंतेश्वरी का प्रतिरूप कहा जाता है। तो इन देवी के प्रति, दंतेश्वरी माता के प्रति इनकी जो है आस्था काफी ज्यादा थी। तो जो बड़े बड़े आपके गांव थे, जैसे कि प्रतापपुर हो गया, नारायणपुर हो गया, छोटा डोंगर हो गया, परलकोट हो गया, यहां पर उन्होंने माता मावली का प्रतिरूप स्थापित किया और प्रतिवर्ष यहां पर मेले का आयोजित होता था। समय के साथ साथ जो है हर जहां जहां पर आपके मावली माता का जो प्रतिमा स्थापित किया गया था, बहुत से स्थानों पर मेले भरने समाप्त हो गए। लेकिन आज के डेट में भी 800 वर्ष पहले से चली आ रही परंपरा और जो ऐतिहासिक मेला है वो सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है आपके नारायणपुर का। और ध्यान दीजिएगा, अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट, ये हाल ही में चर्चा में क्यों रहा, क्योंकि जो हमारे आपके प्रधानमंत्री जी है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, नरेंद्र मोदी, इनके द्वारा जो आपका रेडियो कार्यक्रम चलाया जाता है मन की बात, मन की बात, ठीक है, जो कि क्या है, एक रेडियो कार्यक्रम है। हर महीने इनके द्वारा जो आपका एक रेडियो में ये आपके आकर के आम जन से अपनी बातों को शेयर करते हैं, रेडियो कार्यक्रम, ठीक है। तो ये इस रेडियो कार्यक्रम में उन्होंने आपके इस मेले का जिक्र किया था। उन्होंने आम जनता को, भारत के लोगों को बताया कि छत्तीसगढ़ के नारायणपुर में विश्व प्रसिद्ध ऐतिहासिक मावली मेले का आयोजन होता है। भारत के लोगों को जाकर के इस मेले में शामिल होकर के देखना चाहिए कि किस प्रकार एक पुराने समय से चली आ रही परंपरा को आज भी स्थानीय जनजाति के लोग सहेज करके रखे और उसे मनाते आ रहे हैं। तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की मन की बात, जो कि एक रेडियो कार्यक्रम है, उसमें इस मेले का चर्चा हुआ था, जिसके कारण ये आपका पुनः हाईलाइट हुआ, ये आपका मावली मेला, ठीक है, नारायणपुर का मावली मेला। यहां पे लिख लीजिएगा कहां का है, नारायणपुर, नारायणपुर, ठीक है। और ये है आपके मावली देवी का प्रतिरूप, तो इंपॉर्टेंट है, इसे भी थोड़ा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका राजकीय पशु वन भैंसा। अब ये हाल ही में चर्चा में क्यों रहा, इसको भी थोड़ा सा समझ लीजिए। ये करंट अफेयर में उतना बनेगा नहीं, लेकिन हाँ थोड़ा सा ना अगर इंटरव्यू वाला पोर्शन आया तो वहां पर ये थोड़ा फंसा सकता है। यानी कि अगर जो भी इंटरव्यू देने वाले रहेंगे उसमें आपसे एक चीज पूछा जा सकता है कि दीपाशा क्या है, या दीपाशा, वैसे तो ये आपके व्यापम के भी एग्जाम में आया गया था, आया हुआ था कि दीपाशा किसका क्लोन है करके। देखिए हमारे प्रदेश का जो राजकीय पशु है वो है आपका वन भैंसा। वन भैंसा राजकीय पशु है और साथ ही साथ एक विलुप्त प्राय आपकी प्रजाति भी है जो कि विलुप्त होते आ रही है। हमारे छत्तीसगढ़ के जंगलों से ही ये विलुप्त होते आ रहा है। देखिए जो वन भैंसा है, ये जो आपका यहाँ पे जो आप फोटो देख रहे हैं ये है आशा का, जो कि एक मादा वन भैंसी है, ठीक है, मादा वन भैंसा। देखिए गरियाबंद के उद्यंती सीता नदी टाइगर फॉरेस्ट में वन भैंसा आशा के बाल और आपके कान से, यानी कि जो वन भैंसे का जो बाल है और उसका ये जो कान है, जो आशा है, उसके बाल और कान से, कान के टिश्यू से टिश्यू को निकाल करके करनाल में स्थित नेशनल डेयरी अनुसंधान संस्था करनाल में क्लोन तैयार किया गया। इसके जो है कान और बाल के टिश्यू को निकाल करके उससे क्या तैयार किया गया, एक क्लोन तैयार किया गया और इससे जो है दीपाशा का जन्म हुआ। ठीक है, देखिए एक क्लोन के जरिए एक वन भैंसे को, एक वन भैंसा पैदा हुई जिसका नाम क्या था, दीपाशा। ठीक है, मेटिंग के जरिए नहीं हुई, ये किसके जरिए हुई, एक क्लोन से पैदा होने वाली वन भैंसा थी जिसका नाम क्या था, दीपाशा, जो कि आपके एकमात्र क्लोन से पैदा आपकी मादा मादा वन भैंस थी। ठीक है, उसे तकरीबन चार साल तक करनाल के राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान में रख करके पाला गया और इस प्रक्रिया में वन विभाग को करीबन एक करोड़ दस लाख रुपए के आसपास खर्च हुए थे, उस समय की बात है। ठीक है, अभी हाल ही में चर्चा में क्यों आया इसे थोड़ा समझिए। ये जो है ये एक वन भैंस थी जिसका नाम था आशा। इस पर जो है एक प्रैक्टिकल किया गया, एक जो है इस पर शोध किया गया और इसका क्या किया गया, इसके कान कान का टिश्यू और बाल को निकाल करके उसका सैंपल लेकर के करनाल के नेशनल डेयरी अनुसंधान में उसका एक क्लोन तैयार किया गया और इसके क्लोन से जन्म लेने वाली एक मात्र मादा क्लोन थी जिसका नाम था दीपाशा। ठीक है, दीपाशा जिसके ऊपर वन विभाग ने जो है उसे चार साल वहीं करनाल में रख करके उसे पाला पोसा बड़ा किया, जिसपे लगभग एक करोड़ दस लाख रुपए खर्च हुए थे। और इसी आशा से जो है आपके छह वन भैंस और पैदा हुए जो कि नर थे, लेकिन ये जो है मेटिंग के जरिए पैदा हुए थे, प्रजनन के तरीके से हुए थे, ये क्लोन से पैदा नहीं हुए थे। ठीक है, मेटिंग के थ्रू ये पैदा हुए थे। अब वन विभाग के सामने दिक्कत क्या आ रहा है ये समझना। जो दीपाशा है ये क्लोन से पैदा एकमात्र मादा है। ठीक है, दीपाशा को 2018 में करनाल से जंगल सफारी में लाया गया, यानी कि रायपुर के जंगल सफारी में। यहां से उसे अलग जोन बना करके रखा गया। जंगल सफारी प्रबंधन ने 2018 से लेकर के अब तक दीपाशा के ऊपर करीब एक करोड़ से अधिक रुपए खर्च कर चुके हैं। ठीक है, अब ये जो है ये क्लोन से पैदा हुई एकमात्र मादा वन भैंसा है और ये जो है ये आशा से ही पैदा हुए छह आपके नर वन भैंस है। ठीक, अब यहां पर दिक्कत क्या आ रहा है कि ये जो छह नर वन भैंस है ये ये वन विभाग के द्वारा अंदाजा लगाया जा रहा है कि छह के छह नर वन भैंस जो है ये आशा के ही संतान है। ठीक है, छयों के छह जो है ये आशा के ही संतान है, ये ये अनुमान लगाया जा रहा है। अब दिक्कत क्या हो रही है कि यहां पर जो है दीपाशा और ये जो छह नर वन भैंस है इनके ब्लड सैंपल या डीएनए का सैंपल लेकर के सेंटर फॉर सेल्यूलर एवं एवं मॉलिक्यूलर बायोलॉजी हैदराबाद में भेजा गया है। क्यों भेजा गया है? क्योंकि अब प्रदेश में जो है वन भैंसों की संख्या हो रही है कम। ये दीपाशा जो है ये आशा से पैदा हुई है और वन विभाग का ये अंदाजा है कि जो छह नर वन भैंस मौजूद है आपके जंगल सफारी के बाड़े में, ये भी जो है ये आशा की संतान है। लेकिन हो सकता है कि छह में से पांच आशा की संतान हो और एक जो है ये आशा की संतान ना हो, ठीक है। ये एक वन विभाग अनुमान लगा रहा है कि छहों के छह जो है आशा की संतान है। तो देखिए यहां क्या होता है कि ये दोनों के दोनों जो है आपके सेम सेम मादा से या सेम मां से जन्मे आपके वन भैंस है और इनके बीच जो है मेटिंग नहीं करवाया जा सकता, इससे कोई नई संतान को नहीं जन्मा जा सकता। कारण क्या है कि अगर इनके बीच में अगर मेटिंग कराया गया तो उससे जो है इनकी आ, आपकी जेनेटिक जेनेटिक डिसऑर्डर हो सकता है। जो आपके वन भैंस है वो लूड़े लंगड़े पैदा हो सकते हैं, उसमें किसी प्रकार का विकार हो सकता है, ठीक है। तो वन विभाग ये रिस्क लेना नहीं चाहता और साथ ही साथ इन वन भैंसों के भी आपके जान में खतरा हो सकता है। इस कारण से इनका आपके ब्लड सैंपल और डीएनए लेकर के उन, उसे भेजा गया हैदराबाद में। अगर मान लीजिए इस छह नर वन भैंस में से किसी एक आदि का भी जो डीएनए है ये बाकी बचे इन लोगों से अगर मैच नहीं होता तो यहां पर जो आपके एक जिसका मैच नहीं हो रहा है उसका मेटिंग करवा दिया जाएगा दीपाशा से, और यहां पर एक बहुत अच्छा चीज हो सकता है कि इससे जो है वन भैंसे की जो आपकी संख्या है उसे बढ़ोतरी हो, ठीक है। तो देखिए यहां क्या है, इनकी संख्या पांच साल पहले करीब 80 के आसपास थी, लेकिन अभी बाड़े यानी कि जंगल सफारी के बाड़े और जंगल के कुल मूल छत्तीसगढ़िया वन भैंस जो है इनकी संख्या पंद्रह ही बची है। यहां पे क्या कहा जा रहा है, मूल, मूल का मतलब जो कि छत्तीसगढ़ में ही जन्मे है और छत्तीसगढ़ में ही ये, ये जो है आपके इनका निवास स्थान है, ऐसा आप बोल सकते हैं। प्रजाति लुप्त ना हो जाए इसके लिए प्रदेश में असम से पांच मादा और एक आपके नर वन भैंस के लाया गया है, ठीक है। पांच मादा और एक नर वन भैंस को लाया गया, लेकिन कहां से? असम से। ये हमारे छत्तीसगढ़ के नहीं है, असम के। ध्यान दीजिएगा, छत्तीसगढ़ के वन भैंस और असम के वन भैंस में आपको दोनों को अगर सामने रखा जाए ना तो दोनों में डिफरेंस आपको नजरों से ही देखते बनेगा। तो हम जो है हम अपने ही प्रदेश, क्योंकि ये हमारा राजकीय पशु, हमें इनकी संख्या बढ़ानी है तो हमें जो है इनके मेटिंग की जरूरत है, ठीक है। तो यहां पर जो है आपके वन भैंस लाया गया है, जिसमें से एक नर और एक मादा लाया जा चुका है, बाकी चार मादाएं लानी बाकी है। तो ये तो आपका अलग विषय है, तो थोड़ा सा इसको याद रखिएगा। ये दीपाशा एक बार का प्रश्न बना हुआ था कि दीपाशा निम्नलिखित में से किस आपके किसका क्लोन है करके, तो याद रखिएगा वन भैंसे का एक मादा क्लोन है आपका दीपाशा। आशा की मृत्यु हो चुकी है, ठीक है। एकमात्र हमारे छत्तीसगढ़ के राजकीय राजकीय पशु दीपाशा जो कि छत्तीसगढ़ की ही है, ठीक है, यानी कि छत्तीसगढ़ के परिवेश में ही इसका पालन पोषण हुआ है, आपके आशा से जन्मी है, राजकीय पशु वन भैंस है, तो ये एकमात्र मादा क्लोन बचा हुआ है और इसी से उम्मीद है और इसका भी उम्र होते जा रहा है। तो यहाँ पे मीटिंग की आवश्यकता है और आपके वन भैंसों की संख्या बढ़ाने की आवश्यकता है, तो इसे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ उत्कृष्ट गौठान 2022। ध्यान दीजिएगा, ये जो है छत्तीसगढ़ उत्कृष्ट गौठान पुरस्कार 2022 जो कि आर्थिक गतिविधियों के कुशल संचालन एवं उत्कृष्ट कार्य प्रदर्शन के लिए गौठानों को दिया जाता है। इसका जो ये जो पुरस्कार है, ये पुरस्कार प्रदान किया गया 15 अगस्त 2022 यानी कि स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर। ये जो पुरस्कार है दो कैटेगरी में दिया जाता है, राज्य स्तर पर सर्वश्रेष्ठ गौठान को यानी कि सर्वश्रेष्ठ तीन गौठानों को पचास पचास हजार रुपए और जिला स्तर के सर्वश्रेष्ठ तीन गौठानों को पच्चीस पच्चीस हजार रुपए की राशि प्रदान की जाती है। तो हर एक जिले के तीन गौठान हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन राज्य स्तरीय गौठान कौन कौन से थे ध्यान रखिएगा। कसेरा गौठान जो कि दुर्ग जिले के पाटन ब्लॉक के अंतर्गत आता है, दूसरा है चटौद गौठान जो कि रायपुर जिले के आरंग ब्लॉक के अंतर्गत आता है, और तीसरा है आपके डोंडे हरनगढ़ गौठान जो कि कांकेर जिले के कोयली कोयली बेड़ा विकासखंड के अंतर्गत आता है। ये जो तीन आपके गौठान है ये राज्य स्तर के सर्वश्रेष्ठ गौठान है जिन्हें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर पचास पचास हजार रुपए का पुरस्कार प्रदान किया गया। पहला प्रश्न तो यही पूछा जाएगा कि स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर छत्तीसगढ़ के उत्कृष्ट गौठान पुरस्कार कितने गौठानों को दिया गया, तो कितने गौठान थे, वो थे आपके तीन। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय, आदर्श महाविद्यालय यानी कि यहां बात की जा रही है आपके कॉलेज की। स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल हमारे प्रदेश में संचालित है, आप इससे भलीभांति परिचित है। ठीक है, अब जो है स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल के तर्ज पर अब प्रदेश सरकार जो है कॉलेज खोलने जा रही है। ठीक है, कॉलेज खोलना जा रही है और इसका जो संचालन है ये उच्च विभाग के द्वारा, छत्तीसगढ़ उच्च शिक्षा विभाग के द्वारा किया जाएगा और इसके लिए जो है कॉलेजों का चयन भी किया जा चुका है। इसमें कोई नया इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बनाया जाएगा। जो पहले से बने बुनाए कॉलेज है उसे जो हिंदी मीडियम में अंग्रेजी, जो आपके हिंदी माध्यम में संचालित हो रहे थे उसे अब अंग्रेजी माध्यम में कन्वर्ट किया जाएगा। ठीक है, इसमें जो है हर कॉलेज में कम से कम दो हॉस्टल की सुविधाएं भी लाई जाएगी। इसमें दस जिलों के दस जिलों में जो है प्रारंभिक तौर पर स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय खोले जाएंगे। एक है आपका रायपुर, दूसरा महासमुंद, तीसरा दुर्ग, चौथा राजनांदगांव, पांचवा कांकेर, छठवां जगदलपुर, सातवां कोरबा, आठवां बिलासपुर, नौवां अंबिकापुर और दसवां है आपका रायगढ़। सभी के सभी प्रमुख शहर है। यहां पर आपके अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय यानी कि कॉलेज खोले जाएंगे। विशेष बात क्या है कि उच्च शिक्षा विभाग ने प्रदेश के कॉलेजों को हिंदी से अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय में तब्दील कर दिया है। यानी कि जो हिंदी माध्यम संचालित होते हैं उन्हें अंग्रेजी मीडियम में कर दिया गया है और जो बच्चे ऑलरेडी इस कॉलेजों में एडमिशन ले चुके थे, यानी कि जो हिंदी मीडियम में जो संचालित हो रही थी, अगर वो बच्चे इसे पढ़ना नहीं चाहते तो उन्हें नजदीकी किसी दूसरे कॉलेज में उनका ट्रांसफर कर दिया जाएगा। ठीक है, बाकी हिंदी मीडियम के इसको हिंदी मीडियम के भी जो बच्चे हैं इस कॉलेज के अंतर्गत पढ़ सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट है याद रखना कि आपके स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम आदर्श महाविद्यालय के अंतर्गत दस जिलों में कॉलेज खोले जा रहे हैं। इसके कॉलेज का चयन भी कर लिया गया है, लिस्ट आना अभी बाकी है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वे। हाल ही में जो है आपके airport council international Montreal Canada के द्वारा जो है एक सर्वे किया गया था, एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी सर्वे। इसमें हमारे छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट, जो कि माना एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, इसे पांच में से 4.95 अंक प्राप्त हुए। और ये जो रैंकिंग तैयार किया गया है ये यात्रियों के फीडबैक के आधार पर, यानी कि यात्रियों के द्वारा, यात्रियों से ही इसका फीडबैक लिया गया, यात्रियों के फीडबैक के आधार पर जो है ये आपका सर्वे तैयार किया गया। ध्यान दीजिएगा, भारत के पूर्वी क्षेत्र वाले हिस्से में हमारा छत्तीसगढ़ का जो रायपुर एयरपोर्ट है ये पहले स्थान पर है, जबकि देश में ओवरऑल इंडिया में ये सेकंड स्थान पर है। पहले नंबर पर है वाराणसी एयरपोर्ट और सेकंड नंबर पर है आपका हमारा छत्तीसगढ़ का रायपुर एयरपोर्ट। और पूरी दुनिया की अगर हम बात किया करें, पूरे विश्व में हमारा छत्तीसगढ़ का जो आपका रायपुर एयरपोर्ट है, छत्तीसगढ़ छत्तीस छत्तीसवें स्थान पर है आपका रायपुर एयरपोर्ट। तो इसे थोड़ा सा याद रखिएगा कि पूर्वी क्षेत्र में पहले स्थान पर, देश में दूसरे स्थान पर और दुनिया में छत्तीसवें स्थान पर है हमारा रायपुर एयरपोर्ट। ठीक है, ये रायपुर एयरपोर्ट का एक टॉप व्यू है, इसे भी देख लीजिए। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना PMAAGY। अब ये क्या है, ध्यान दीजिएगा। इसका पूर्व नाम था जनजातीय उप योजना के लिए विशेष केंद्रीय सहायता योजना, इस नाम से संचालित था, जिसमें अभी हाल ही में 8 अगस्त 2022 को संशोधन किया गया, इसका नाम रख दिया गया प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना। याद रखना, हमारे प्रदेश में जो है, आ, हमारे देश में जो है एक प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना भी चलता है, लेकिन ये क्या है, ये है आपका प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना। आदि का मतलब यहां पे आदिवासी समुदाय से है, ठीक है, आदिवासी। एक तो आदर्श ग्राम योजना जो कि ग्रामीण क्षेत्र से है, अब यहां पर आदि आदर्श ग्राम योजना लाया गया है जो कि आदिवासी आ, को आदिवासी के जो गांव वाले जो क्षेत्र है उन्हें एक आदर्श ग्राम के रूप में विकसित करने के लिए लाया गया है। इसका उद्देश्य क्या है, 50% से आपके अधिक अनुसूचित जनजाति आबादी संकेंद्रण वाले अनुसूचित जनजाति बहुल गांवों में एकीकृत विकास करना, यानी कि ऐसे क्षेत्र जहां पर 50% से अधिक अनुसूचित जनजाति आबादी का संकेंद्रण है, वहां के जनजाति बहुल गांवों में एकीकृत विकास कार्यक्रम चलाना इसका मुख्य उद्देश्य है। इसका जो इसका जो कार्यान्वयन है ये 2021-22 से लेकर के 2025-26 तक इसका कार्यान्वयन किया जाएगा, यानी कि लगभग पांच साल। इसके अंतर्गत पूरे भारत भर में से 36,428 गांवों को, जो कि आदिवासी बहुल गांव है, जनजाति बहुल गांव है, और लगभग 500 500 जनजातियों को जो है इसके अंतर्गत शामिल किया गया है। इसमें प्रति गांव विकास के लिए 20.38 लाख रुपए की राशि तथा 5 लाख रुपए की अतिरिक्त राशि का प्रावधान है। ठीक है, इसमें प्रमुख घटक क्या है, इसमें जो है सड़कें संपर्क, अंतरिक्ष एवं अंतरगांव ब्लॉक, दूरसंचार संपर्क यानी कि मोबाइल इंटरनेट कनेक्टिविटी, स्कूल, आंगनबाड़ी केंद्र, स्वास्थ्य उपकेंद्र, पेयजल सुविधा, जल निकासी एवं आपके ठोस अपशिष्ट प्रबंध, ये सारे आपके आयामों में विकास किए जाएंगे।
अब देखिए, अभी तो इसकी शुरुआत हुई है। इंपॉर्टेंट क्या है कि हमारा छत्तीसगढ़ भी जो है ये क्या है, हमारा छत्तीसगढ़ भी आदिवासी बहुल राज्य है। हमारे छत्तीसगढ़ में भी ये प्रधानमंत्री आपके आदि आदर्श ग्राम योजना लागू होगी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य सहायता योजना। ये योजना तो 2019 का है, काफी पहले ये योजना की शुरुआत हुई थी। इसमें एक अपडेट आया है। अपडेट क्या है, देखिए, प्रधानमंत्री शहरी स्लम सहायता योजना जो कि 2 अक्टूबर 2019 को महात्मा गांधी जी के जन्म जयंती के अवसर पर इसकी शुरुआत हुई थी। इसके अंतर्गत लाभान्वित टोटल आपके शहर है आपके 169, यानी कि सभी के सभी नगरीय निकायों में, नाम से स्पष्ट है शहरी क्षेत्रों के लिए है, ग्रामीण क्षेत्र के लिए नहीं है, ठीक है। और वो भी शहरी क्षेत्रों में स्लम में, यानी कि झुग्गी झोपड़ियों में निवास करने वाले लोगों के लिए स्वास्थ्य सहायता योजना शुरू की गई थी आपके 2 अक्टूबर 2019 को। अब ये जो आपकी इसका पूरा का पूरा विस्तार है, शुरुआती तौर पे इसका विस्तार केवल 14 नगर निगमों में किया गया था। अब इसका विस्तार टोटल आपके 169 शहर यानी कि पूरे ओवरऑल नगरीय निकाय में इसका विस्तार हो चुका है। इस आपकी योजना के अंतर्गत टोटल 120 मोबाइल यूनिट है। मोबाइल यूनिट मतलब ये जो बस, आप भी अपने अगर शहरों में रहते होंगे तो आप ऐसे बस देखे ही होंगे। इनकी संख्या टोटल अब हो चुकी है 120, जो कि टोटल आपके 169 शहर को कवर करते हैं। इसका जो क्रियान्वयन है, शहरी क्षेत्रों के झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले गरीबों का सप्ताह में एक दिन मोबाइल मेडिकल यूनिट यानी कि चलित इकाई तथा पोर्टेबल मशीन के माध्यम से उपचार, जांच, दवाइयों का वितरण करना तथा गंभीर मरीजों को बड़े केंद्रों में रिफर करना। विशेष बात क्या है कि इसके इस योजना के तहत जो है 70 प्रकार की दवाइयों का वितरण किया जाता है इस मोबाइल यूनिट के माध्यम से और 41 प्रकार के पैथोलॉजी लैब टेस्ट किए जाते हैं। तो ये एक अपडेट है कि इसका जो विस्तार है 169 शहरों में यानी कि नगरीय निकायों में हो चुका है और मोबाइल यूनिट की संख्या कितनी है वो है आपके टोटल 120, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका दल्हा पहाड़। दल्हा पहाड़ ये मौजूद है आपका दल्हा पोड़ी गांव, जांजगीर चांपा जिले के अकलतरा में, ठीक है। ये चर्चा में क्यों रहा, क्योंकि ये जो सावन का महीना था जिसमें आपके नाग पंचमी एक दिन पड़ता है, नाग पंचमी के अवसर पर यहां पर भरता है आपके दल्हा पहाड़ का मेला। इस दल्हा पहाड़ को स्थानीय स्तर पर एक अन्य नाम से भी जाना जाता है जिसका नाम है आपका सिंदूरगिरी की पहाड़ी। लगभग 700 से 750 मीटर के आसपास जो है इसकी ऊंचाई है दल्हा पहाड़ की। ये प्रश्न आया भी हुआ है कि दल्हा पहाड़ किस जिले में है, ये मौजूद है आपके जांजगीर चांपा जिले में। इसका अन्य नाम क्या है, सिंदूरगिरी पहाड़ी। मान्यता क्या है, यहां पर एक आश्रम है इस पहाड़ी के ऊपर। देखिए ये है आपका दल्हा पहाड़, ठीक है, ये जो है ये है आपका दल्हा पहाड़। कहां पर मौजूद है, आपके अकलतरा अकलतरा जांजगीर चांपा में। इस पहाड़ के ऊपर जो है एक सीधी चढ़ाई है जिसमें जो है लगभग इस पहाड़ के ऊपर सिद्ध मुनि ऋषि का आश्रम है और इसके सामने एक सूर्य कुंड है, एक पानी का कुंड है जिसका नाम क्या है, इसका नाम है आपका सूर्य कुंड। ऐसी स्थानीय स्तर पर मान्यता प्रचलित है कि नाग पंचमी के दिन कुंड का मात्र पानी पीने से लोग जो है पूरे साल भर स्वस्थ रहते हैं। तो नाग पंचमी के दिन इस पहाड़ के ऊपर चढ़ाई करके यहाँ पे जो है बहुत से छोटे छोटे देवी देवता की मंदिर भी मौजूद है, लेकिन मुख्य आपका आकर्षण का केंद्र रहता है, ये रहता है आपका सूर्य कुंड। सूर्य कुंड जिसका पानी कभी सूखता नहीं है, हाँ, ठीक है, पूरे बारह महीने इस कुंड में पानी भरा रहता है और मुख्यतः इस नागपंचमी के दिन इस कुंड का पानी मात्र पीने से पूरे साल भर लोग स्वस्थ रहते हैं, ऐसी मान्यता प्रचलित है। तो इसको याद, इसको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सुपर वासुकी। ये जो हाल ही में फिर से चर्चा में रहा आपका हमारे छत्तीसगढ़ का दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे जोन, जिसका कहां पर मुख्यालय है, बिलासपुर में है। यहां पर देश की सबसे लंबी मालगाड़ी चलाई गई जिसका नाम था सुपर वासुकी। आपको याद होगा हमने इसी महीने की शुरुआत में एक चीज और पढ़ा था, एक मालगाड़ी का नाम जिसका नाम क्या था, सुपर शेषनाग। अब आ गया है आपका सुपर वासुकी। देखिए सुपर वासुकी क्या है, इसमें लगभग लगभग जो है टोटल आपके दो सौ पंचानवे आपके वैगन थे, यानी कि डिब्बे थे, जिसमें लगभग आपकी लोडिंग थी सत्ताईस हजार टन। किसकी लोडिंग थी? कोयले की लोडिंग थी, ठीक है, कोयले का लोडिंग था लगभग सत्ताईस हजार टन, जिसे छह इंजन ने मिलकर के खींचा और इसकी लंबाई थी लगभग साढ़े तीन किलोमीटर, ठीक है, साढ़े तीन किलोमीटर लंबा था। और लगभग ये जो है ये चलाया गया था आपके कोरबा, कोरबा से राजनांदगांव के मध्य, राजनांदगांव के मध्य लगभग 276 किलोमीटर का डिस्टेंस इन्हें इसने जो है 11 से 12 घंटे के आसपास तय किया था, ठीक है। तो ये भी एक रिकॉर्ड बना है देश की सबसे लंबी मालगाड़ी। इससे पहले आपका क्या था, वो था आपका सुपर शेषनाग, अब हो गया है आपका सुपर वासुकी, ठीक। हमारे जो आपके बिलासपुर रेलवे जोन है ये अक्सर ऐसा एक्सपेरिमेंट करते ही रहता है। इस सावन के महीने में जो है इसने एक सुपर वासुकी ट्रेन चलाई जो कि कोरबा से लेकर राजनांदगांव के मध्य दो सौ पंचानवे वैगन के साथ सत्ताईस हजार टन लोडिंग के साथ छह इंजनों के द्वारा खींचा गया, जिसकी लंबाई, ट्रेन की कुल लंबाई थी आपका साढ़े तीन किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आदि विद्रोह ग्रंथ। आदि विद्रोह ग्रंथ ये क्या है? आदि विद्रोह ग्रंथ जो है ये तैयार किया गया है, एक पुस्तक है जो कि आदिम जन, आदिम जाति एवं अनुसंधान, आदिम जाति अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्था के द्वारा यह बुक तैयार किया गया है। इसमें 200 आदिवासी जननायकों की गाथा का संग्रह है। इसका, इसमें जो है आपके स्वतंत्रता आंदोलन के बलिदानों के जीवन वृत्तांत को संकलित किया गया है। ये कुछ ऐसा कवर पेज है आदि विद्रोह, जिसमें छत्तीसगढ़ के आदिवासी विद्रोह एवं स्वतंत्रता संग्राम के आदिवासियों के जननायकों की जीवन गाथा है। जैसे कि आपका शहीद वीर नारायण सिंह, परलकोट के गेंद सिंह, ठीक है, भूमकाल विद्रोह के जो थे आपके गुड्डाधूर, उनका पूरा एक जीवन वृत्तांत को संकलित किया गया है इस पुस्तक में, जिसका नाम है आपका आदि विद्रोह ग्रंथ, ठीक। नेक्स्ट देखिए, हमारे प्रदेश के कुछ स्थानों का नाम परिवर्तन किया गया है। प्रदेश सरकार में कैबिनेट के द्वारा यह मंजूरी दी गई है इन स्थानों के नाम परिवर्तन की। जैसे कि यह है आपका रायपुर। रायपुर में जो आपका मौजूद है कौशल्या माता मंदिर, अब उसका नया नाम इसका रख दिया गया है, यानी कि चंदखुरी का, चंदखुरी का नया नाम रख दिया गया है माता कौशल्या धाम चंदखुरी। यानी कि चंदखुरी अब अब जाना जाएगा माता कौशल्या धाम चंदखुरी के नाम से, केवल चंदखुरी नहीं है अब इसका नाम। वैसे ही जो आपका गिरौदपुरी है, ठीक है, गिरौदपुरी जहां पर जो है आपका ये जैतखाम मौजूद है, अब इस गिरौदपुरी का भी नाम जो है बाबा गुरु घासीदास धाम गिरौदपुरी के नाम से इसे जाना जाएगा। अच्छा, इससे पहले दल्हा पहाड़ वाली चीजें मैंने आपको एक फैक्ट बताया नहीं है, ठीक है, अभी यहाँ पे जैतखाम से याद आया, गुरु घासीदास जी ने दल्हापोड़ी में ही अपना अंतिम उपदेश दिया था। जो सतनाम धर्म के प्रवर्तक थे गुरु घासीदास जी, उन्होंने इसी दल्हापोड़ी नामक स्थान पे ही उन्होंने अपना अंतिम उपदेश दिया था, ठीक है, इसे भी थोड़ा सा याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे जो हम नाम परिवर्तन देख रहे थे तो जो गिरौदपुरी है, गिरौदपुरी में जो जैतखाम मौजूद है, तो गिरौदपुरी का नाम परिवर्तित करके अब रख दिया गया है बाबा गुरु घासीदास धाम गिरौदपुरी, ये इसका पूरा नाम रहेगा। वैसे ही सोना खान, जो कि आपके आ, सो, सोना खान का विद्रोह आप भली भांति परिचित होंगे, शहीद वीर नारायण सिंह से संबंधित यहाँ पे विद्रोह हुआ था, अब इसका नाम परिवर्तित करके रख दिया गया है शहीद वीर नारायण सिंह धाम आपका सोना खान। यानी कि ये जो आपकी जगह जिस व्यक्तित्व से परिचय जो है आपका प्रसिद्ध है, जैसे कि कौशल्या माता मंदिर है तो उसमें कौशल्या माता धाम रख दिया गया, आपके गुरु घासीदास से संबंधित है तो बाबा गुरु घासीदास धाम रख दिया गया, और उसके बाद फिर शहर का नाम जोड़ दिया गया। तो ये कुछ शहरों के नाम परिवर्तित हुए हैं हमारे प्रदेश में। <clears throat> नेक्स्ट देखिए, इसे बताने के लिए कोई ज्यादा फैक्ट नहीं है, जो चीजें बोर्ड पर है उसे देख लीजिए, क्योंकि इसमें बताने के लिए कोई कंटेंट ही नहीं है। एक ही प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि आ, आपका झुमका बैराज, ठीक है, झुमका बैराज, झुमका बैराज कहां है, ये आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। झुमका, झुमका बांध, सॉरी झुमका बांध, ठीक है, या आपसे प्रश्न आएगा झुमका आइलैंड, आइलैंड ये कहां पर है, ये मौजूद है आपके कोरिया जिले में, ठीक है, कोरिया जिले के अंतर्गत आता है आपका बैकुंठपुर। क्या आता है? बैकुंठपुर। कोरिया जिले के बैकुंठपुर में एक आइलैंड डेवलप किया गया है पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए। ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप आइलैंड देख रहे हैं, ये ये आइलैंड जो है ये झुमका बांध के बीचों बीच मौजूद है, झुमका बांध के बीचों बीच मौजूद है, जिसका जो अन्य नाम है, ये जो टापू है इसका अन्य नाम है सुरम्य टापू, ठीक है, सुरम्य टापू, जिसे झुमका आइलैंड के नाम दिया गया है पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए। समुद्री टापू नहीं, यह बैकुंठपुर का झुमका बांध में साढ़े में बना साढ़े तीन हेक्टेयर का आइलैंड है। तो इसको बस याद रख लेना कि झुमका आइलैंड कहाँ है। अब यहाँ पर जो है आपका बॉटनिकल गार्डन भी यहाँ पर विकसित किया जा रहा है। इसे बताने के लिए कोई ज्यादा फैक्ट नहीं है, इसलिए आपको केवल फोटो दिखा दे रहा हूं ताकि चीजें आपको थोड़ा सा याद रहे लंबे समय तक, ठीक। नेक्स्ट देखिए, कुछ विविध है हमारे। अभी एक हाल ही में कैबिनेट की एक बैठक में, प्रदेश सरकार की कैबिनेट की बैठक में एक समीक्षा की गई, जिसमें वन अधिकार अधिनियम 2006 के अंतर्गत ये बताया गया कि हमारे प्रदेश में जो है अब तक लगभग साढ़े चार लाख यानी कि चार लाख चौवन हजार व्यक्तिगत और और आपके पैंतालीस हजार से अधिक सामुदायिक विकास पत्र वितरित किए गए हैं। एक डाटा थोड़ा सा लमसम इसको याद रख लेना। नेक्स्ट है पलक नाग। पलक नाग जो है ये मार्शल आर्ट्स की खिलाड़ी है, जिसने मिक्स मार्शल आर्ट्स अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता अबू धाबी में इन्होंने रजत पदक जीता। हम जो है कुछ इंपॉर्टेंट खिलाड़ियों के नाम याद रखते हैं, लेकिन कई बार व्यापम जो है ऐसे रैंडमली खिलाड़ियों से भी क्वेश्चन पूछ लेता है। पलक नाग कौन है? ये आपके मार्शल आर्ट्स की खिलाड़ी है। प्रदेश के कोरबा पश्चिम में तेरह बीस यानी कि एक हजार तीन सौ बीस, तेरह सौ बीस मेगावाट की यानी कि 660 मेगावाट की दो यूनिट, दो नए पावर प्लांट लगाए जाने का फैसला लिया गया है कैबिनेट के द्वारा, और टारगेट रखा गया है कि दो हज़ार तीस इकतीस तक, दो हज़ार तीस इकतीस तक यह प्लांट चालू भी कर दिए जाएंगे। और रायपुर बनेगा air cargo hub. Air cargo hub जैसे कि अगर आप कभी भी कोई कोरियर किए होंगे तो उसमें एक्सप्रेस सर्विस रहता है, ठीक है, एक्सप्रेस सर्विस, एयर सर्विस रहता है। ये क्या होता है, जैसे कि आप अगर हम नॉर्मल बात करें, जैसे पोस्ट ऑफिस में स्पीड पोस्ट होते हैं, किसी भी चीज़ को जल्दी से जल्दी एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने के लिए या तो ट्रेन का सहारा लिया जाता है या तो प्लेन का सहारा लिया जाता है। तो हमारे छत्तीसगढ़ का जो रायपुर एयरपोर्ट है ये एयर कार्गो हब के रूप में विकसित होगा, जिसमें जो आपके एक्सप्रेस सर्विस के थ्रू जो चीज़ें कोरियर होते हैं वो यहाँ से होंगे। तो ये आपका आ, मध्य मध्य क्षेत्रीय परिषद की बैठक हुई थी अभी हाल ही में। मध्य क्षेत्रीय परिषद, हमारा जो आपका भारत देश है ये अलग अलग परिषद बटा हुआ है। मध्य क्षेत्रीय परिषद की बैठक हुई थी जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे आपके अमित शाह, ठीक है, अमित शाह जो केंद्रीय गृह मंत्री रहते हैं वो इस बैठक की अध्यक्षता अध्यक्षता करते हैं, यानी कि आपके मध्य क्षेत्रीय परिषद। ये आयोजित हुआ था मेरे हिसाब से भोपाल में, ठीक है, भोपाल में यह आयोजित हुआ था और हर राज्य के मुख्यमंत्री इस बैठक में शामिल होते हैं, जिसमें यह इस बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि रायपुर जो है ये एयर कार्गो हब के रूप में विकसित किया जाएगा। तो इसे भी थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो ये था आपका छत्तीसगढ़ करंट अफेयर अगस्त माह 2022, ठीक है, तो थोड़ा सा अच्छे से इसे कर लीजिएगा। बाकी ऐसा ही भर्ती परीक्षा का टेस्ट सीरीज जल्द ही इसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा, जो भी इच्छुक अभ्यर्थी होंगे उसमें रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और CGPSC e-pathshala का जो करंट अफेयर का मैगजीन है आप Mobile_App से भी ले सकते हैं और साथ ही साथ आप अपने नज़दीकी बुक डिपो में जाकर के भी उस मैगजीन को ले सकते हैं, ठीक है। चलिए।